आप और JJP में होगा गठबंधन, दिग्विजय चौटाला ने खोला बड़ा राज। देखिए खास बातचीत में क्या कहा।
हमने अपना काम करना है, हम उस पर लगे हुए हैं और बहुत जल्द हमारे सभी कैंडिडेट्स की सूची जनता के बीच में होगी। हम तो पहले भी पहले नंबर पर रहते थे। जब भी सूची को जारी करने की बात आई, हमने सदैव किसी का इंतजार किए बिना अच्छे कैंडिडेट्स को टिकट दी, आगे भी दी।
दस महीनों में दस विधायक थे, लेकिन अब पाँच साल की पार्टी हो चुकी है। किस तरीके से देखते हैं विधानसभा चुनाव?
विधानसभा चुनाव के अंदर क्षेत्र के रीजनल मुद्दे हावी होंगे और इन मुद्दों पर निश्चित तौर पर जननायक जनता पार्टी का विजन और मिशन कामयाब हो। हम ज्यादा सीटें जीत करके विधानसभा के अंदर जाएंगे।
सर, एक आम आदमी पार्टी का लेटर काफ़ी वायरल हो रहा है, उसमें जिक्र किया गया है कि आम आदमी पार्टी के साथ जेजेपी का गठबंधन नहीं होगा, लेकिन पहले गलियारों में चर्चा थी कि आम आदमी पार्टी के साथ जेजेपी का गठबंधन हो सकता है। आप क्या कहेंगे?
मैंने ना तो इसके बारे में चर्चा की, ना मैंने ये कहा या मेरी पार्टी के किसी नेता ने कहा कि हम आम आदमी पार्टी के साथ अलायंस करने का प्रयास कर रहे हैं। मीडिया ने बातें उड़ाई और मीडिया ने चर्चा चलाई और अब जवाब भी मीडिया ही दे रहा है और आम आदमी पार्टी दे रही है। इसमें जेजेपी का क्या रोल है? ये सवाल और ये जवाब मीडिया का और जवाब आम आदमी पार्टी का है। इसमें ना तो हमने कहा कि हम अलायंस चाह रहे हैं, ना हमने ये कहा कि हम नहीं चाह रहे। आप लोगों ने चर्चा चलाई और आप लोगों ने उसको पूर्ण विराम लगा दिया।
क्या आगे आने वाले समय में जननायक जनता पार्टी गठबंधन कर सकती है किसी राजनीतिक?
बिल्कुल कर सकती है, किसी किसी राजनीतिक दल के साथ गठबंधन होगा भी और बहुत जल्द अनाउंस होगा।
एक लगातार कांग्रेस की तरफ से हरियाणा मांगे हिसाब एक मुहिम चलाई जा रही है, लगातार रैलियां हो रही हैं। क्या कहना चाहेंगे बीजेपी?
दो हज़ार चौदह में तत्कालीन मुख्यमंत्री हुड्डा साहब के खिलाफ हमने एक चार्जशीट बनाई थी। मैं अगर वो चाहेंगे तो उनको आ, उनके घर पर प्रेजेंट करवा दूंगा। पहले वो उन तमाम चीज़ों का हिसाब दें। हरियाणा की जनता तो मांग ही रही है हिसाब, मगर हुड्डा साहब पहले अपने गिरेबां में झांक करके उन तमाम चीज़ों का हिसाब दें। हजारों करोड़ों लोगों का रोजगार छीनकर, उनका सब स्वपन छीनकर रिलायंस जैसी कंपनियों को कौड़ियों के भाव बेचने वाले हुड्डा साहब, रॉबर्ट वाड्रा और राहुल गांधी, सोनिया गांधी के खजाने भरने वाले हुड्डा साहब किससे हिसाब मांगेंगे? और दो दो फुट के आलू उगाने वाले दीपेंद्र हुड्डा किससे हिसाब मांगेंगे? ये बड़ी हास्यास्पद सी बात लगती है। आज कभी हिसाब मांगते हैं, कभी विनेश को राज्यसभा भेजने का प्रोपेगेंडे की बात करते हैं। ये लोग बौखला चुके हैं और इनकी इनफाइटिंग, कांग्रेस की इनफाइटिंग, अंदरूनी जो लड़ाई है वो इनको ले बैठे।
डबवाली से आपके पिता और आपकी माता विधायक रह चुके हैं, अब आप चुनावी मैदान में हैं, आपको क्या उम्मीद लग रही है?
डबवाली हमारा गृह क्षेत्र है और डबवाली का प्रत्येक कार्यकर्ता चुनावी मैदान में है, मैं नहीं हूं, मेरे से आगे भी प्रत्येक कार्यकर्ता की फौज है जो इस लड़ाई को लड़ रही है और हम जीतेंगे। डबवाली पहली सीट होगी जो दुष्यंत चौटाला के कोटे में जाएगी।